जैहिन साथियो जैहिन साथ अनुपात और समा अनुपात में कोशन है राम और रहीम की आयोग का अनुपात तीन अनुपात दो है उनिमी से एक दूसरे से पाच वर्स बढ़ा है तो रहीम की आयोग कितनी है अप्शन दिया हुआ है इसमें कहा रहा है उनिमी से एक दूसरे से वोला जब ही से बोलता है तो चीजिन क्या रहाता है माईन्थ आईयोग लगाता है तो क्या पूलास आलम मतलब एक धुश्यक्त बोलता है या जाता हो mixture यह गूला आई इसमें भूलता है वोता है इसमें बूला है जो उनमें से एक sap कितना बस पहता है ताया है पाच वस शबस्वाले इनको लिके लेंगे राम और रही मिखेंगे राम अनुपाथ डॉप राहिम की सनुभी मिन कO है कि निया 맛있 कितने दूय राहिम olması से एक दूसरे से कितना बस वर्च पांत वर एक दूसरे कि यूनीट देख लेंगे दे इस में और इसमें कितना वरा एक का अंतर हो रहे हैं ना तीन से दू जाएगा कितना बचेगा एक यूनिट बराबर बड़ा है दूर पांच वस बड़ा टेहां हम लिख सकते हैं एक यूनिट बराबर 50 बरस नहीं को सब्सक्रड़ पुछे तो रहें की आए रहें का पुछा एक यूनीट बढ़ा पाँच वस् तरहीं की आई पूछे तरहरें के वनिट कितने हैं 2 तो यहां पर लिखेंगे दो यूनीट बढ़ा बाबर 5 आई है तिदर क्यों हो जाता है वाग इस यह भी गुना है तो जाएगा बाग दो हो नो ये कोशन देखेंगे कोई धन राम और रहीम में चार अनुपात तीन के अनुपात नियुक्त में नुच सबसे पहले लिखेंगे राम अनुपात रहीम एया न राम्त का अनुपात कितना चार्ड रहीम का तीन कोरें जे कूल भाग पुछ रहा है इस दोनों का अंतर नहीं पूछ रहा है कूल मतलब हम आप लोगों को पहले स hmИ फूर्फ करने के लिए दोनों यूंइट को कहणा कर देंगा एक चाहल पर तीन बिसका और zwischen याव तो कुल धन का अनुपात कितना है लिए साथ यूनिट बराबर च्वाविश सो आई तीन इधर गुना में तिधर रहा क्या हो जाएगा काटेंगे ना तीन एकम तीन आत्र के च्वाविश्ट आठ सते चापशन का रहा है तीन नंबर सतर के जी मिलावती दूद मी दूद तथा पानी का अनुपात तीन अनुपात दो है तो कितना पानी मिलाया गया है अप्शन दिया हुआ है सबसे पहले लिख लेंगा मिल्क अनुपात वाटर महिखा तीन है और वाटर कंप दो है दोनों पाठ्टबहर दूद कभेंगे ब्रक्षक्रल के जिञेगा तीन तो कि अप्ण तो कि नहीं अने था लिख सकते हüm लोग फांच यूनीट वर और कितना सतर केजी को इसमें किसका पूछ रहा है पाणी मैं पूछ रहा है तो फाद पानी के Two- GIS गू पानी कितना केजिए अठाइस केजिए